प्रस्तुत है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम किसान की बात।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए। फसल बीमा से हर किसान अब आत्मनिर्भर हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाएं, कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय।
आकाशवाणी दिल्ली का एफएम गोल्ड चैनल सौ दशमलव एक मेगाहर्ट्ज पर स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम किसान की बात में। दोस्तों, एक फिल्म का गीत है जो बहुत इसकी मशहूर लाइन है कि मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला के हंस दिए।
जी।
कविता में और कवि की भाषा में बड़ा अच्छा लगता है कि फूल खिलखिला उठते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि जब हम फूलों को देखते हैं तो हम खिलखिला उठते हैं। फूल ऐसे कहाँ हैं जहाँ इस्तेमाल नहीं होते और जहाँ हमें दिखाई नहीं देते?
बिल्कुल, हमारे जीवन के सोलह संस्कार हों या कोई त्योहार हो, घर में कोई शादी ब्याह या कोई और उत्सव हो या कुछ भी एक अच्छा हम जब महसूस करते हैं, कोई भी चीज़ सेलिब्रेट करते हैं या अपने प्यार का इजहार करते हैं, तो तब जी।
हो। जी हाँ, रूठना हो या मनाना हो, सब में फूलों का इस्तेमाल जरूर होता है।
बिल्कुल, और फूलों को देख कर के वाकई अपना चेहरा सभी का खिल जाता है। रंग बिरंगे फूल जब अपनी खुशबू आसपास बिखेरते हैं तो ना सिर्फ हमारा चेहरा खिलखिला उठता है, बल्कि जो खुशनुमा माहौल है, जो खुशबू उसकी बिखर जाती है, उससे भी हमारा मन चहक उठता है।
और बात सिर्फ सजावट की या फिर किसी सेलिब्रेशन की नहीं है, फूलों से रंग भी निकाले जाते हैं, फूलों से पदार्थ भी बनाए जाते हैं, अगरबत्ती जैसी चीज़ें भी बनती हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहां फूल काम आते हैं।
जी। बिल्कुल, आजकल फूलों का व्यवसाय बहुत बड़ा रूप ले चुका है, फिर चाहे वो होली के प्राकृतिक रंग हो या फिर दिवाली पर बनाई जाने वाली प्राकृतिक रंगों से रंगोली हो।
जी हाँ, फूल हर तरफ हैं और इनकी जो मांग है वो हमेशा रहती है और इसीलिए इनकी खेती करना व्यावसायिक दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है।
और व्यावसायिक खेती अगर आप फूलों की करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, क्या-क्या तैयारियां करनी चाहिए और ऐसे कौन-कौन से कदम उठाने चाहिए, आपके लिए कौन से कदम सरकार की ओर से उठाए जा रहे हैं, खेतों में कैसे तैयारी करनी है, कैसे बीज लगाना है या किस तरीके से आपको पौध लगानी है, ये सारी जानकारियां जो हैं आज के कार्यक्रम में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं।
जी हाँ, और तो दोस्तों हमारा आज का विषय है शीतकालीन फूलों की व्यावसायिक खेती और इस विषय से जुड़ी हुई जानकारियां आपको देने के लिए, आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं विशेषज्ञ डॉक्टर एम सी सिंह। आप प्रधान वैज्ञानिक हैं संरक्षित कृषि प्रौद्योगिकी केंद्र पूसा संस्थान नई दिल्ली में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
जी नमस्कार आपको और श्रोताओं को भी नमस्कार, धन्यवाद।
तो डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम अपने कॉलर्स को नंबर दें और उन्हें बताएं कि क्या होती है व्यावसायिक खेती और जिसमें किस तरह से उनको फायदेमंद होगा, हम आपसे बेसिकली जानना चाहेंगे शीतकालीन जब हम बात कर रहे हैं तो मुख्य रूप से हम किन फूलों की खेती की बात कर रहे हैं?
जी, अगर हम फूलों की खेती को देखें तो अधिकतर जो फूलों की फसलें हैं वो शीतकालीन समय में ही आती हैं और इसका एक कारण यह भी है कि फूलों की फसलों को भी ठंड अधिक पसंद है। तभी आप अच्छी ठंड में फूलों के अच्छे रंग देखते हैं, गाढ़े रंग देखते हैं।
जी।
उसका कारण यही है कि जो फूलों के बनने में, फूलों के पौधों के उगने में जो प्रकाश का संश्लेषण होता है, उसमें जो कार्बोहाइड्रेट्स बनते हैं वो अधिकतर फूलों में जाते हैं, बढ़वार में जाते हैं, उनकी हानि कम होती है कम तापमान होने की वजह से, और आपको चटक रंग के पौधे और चटक रंग के फूल दिखाई देते हैं। तो जैसा आप देखते हैं कि अधिकतर फसलें इसी मौसम में दिखाई देते हैं, चाहे हम गुलदावदी की बात करें जो कि मौसम में सबसे पहले आने वाला, खिलने वाला फूल है, उसके बाद हम गुलाब की बात करें, ग्लैडुलस की बात करें, लिली की बात करें, जरबेरा की बात करें, कार्नेशन की बात करें, तो ये इसी तरह के सारे फूल ऐसे हैं जिनको आज व्यावसायिक तौर पर किसान उगाने लगे हैं।
जी।
और पहले आपने देखा होगा कि फूलों की खेती शौकिया हुआ करती थी, घर के आंगन में, छत में, कॉरिडोर में, गमलों में, जहां भी जगह मिलती थी लोग शोभा के लिए फूलों के पौधे या पत्तियों के पौधे लगाते थे। लेकिन आज इन्हीं किस्मों से, फसलों से लोग व्यवसाय के लिए खेती करने लगे हैं। व्यवसाय से मतलब है कि अगर आपके पास स्थान अधिक है तो वहां पर आप ऑर्नामेंटल पौधे फूलों के लिए और पत्तियों के लिए और हरे भरे दिखने के लिए भी उगाते हैं। अगर संख्या में ज़्यादा है तो आप उनको बेच भी सकते हैं। आप दिल्ली जैसे क्षेत्र में अगर जाएंगे तो लोग अपनी छत पर बागवानी करते हैं, पौधे बनाकर बेचते हैं, पौध बनाकर बेचते हैं, वो भी एक व्यवसाय है। किसान की बात करें तो जो परिनगरीय क्षेत्र है, परिनगरीय क्षेत्र से मेरा मतलब है जो दिल्ली जैसे शहरों के आसपास का क्षेत्र है, लखनऊ के आसपास का क्षेत्र, आगरा के आसपास का क्षेत्र, दिल्ली के आसपास का क्षेत्र, जितने भी महानगर हैं जैसे कानपुर है, मद्रास है, बेंगलोर है, ये जो क्षेत्र हैं यहाँ पर फूलों की व्यावसायिक खेती इसलिए की जाती है कि इन शहरों की जो फूलों की मांग है वो बहुत अधिक है। आपको आश्चर्य होगा कि पिछले एक दशक पहले ये जो फूलों की हमारी घरेलू मांग थी ये करीब 300 से 500 करोड़ रुपए प्रति वर्ष की होती थी, जो कि आज 3000 करोड़ रुपए प्रति वर्ष की हो गई है। इसमें बदलाव यह आया है, हर कोई आदमी जब छोटा सा फंक्शन करता है, चाहे वो बर्थडे हो, चाहे शादी की एनिवर्सरी हो, चाहे कोई फैमिली फंक्शन हो, गेट टुगेदर हो, या शादी हो, या बहुत बड़ा कोई फंक्शन ऐसा हो कि जिसमें सामाजिक समावेश हो, तो वहां पर आपने देखा होगा फूलों से, पौधों से, उनकी पत्तियों से सजावट की जाती है। तो ये फूल आता कहाँ से है? ये आता वहीं से है कि जैसे उगाया गया है। तो दुर्गम क्षेत्रों पे जहां इसकी मौसम होता है, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में गर्मियों में जो फूल लगाया जाता है वो मैदानी क्षेत्रों में आता है।
हम्म।
सर्दियों में जो फूल मैदानी क्षेत्रों में उगाया जाता है वो दूर दूर तक ऐसे शहरों में जाता है जहां उसको उगाया नहीं जा सकता, या उसकी जलवायु नहीं हो सकती है, या उसको उगाने वाले लोग विद्यमान नहीं हैं। तो आप देखेंगे कि जो मैदानी क्षेत्र है यहाँ पर जो फूलों की फसलें हैं अधिकतम जो खेती के व्यवसाय के लिए उगाई जाती हैं उनमें मुख्य हैं गेंदा। आपने देखा होगा गेंदा, और गेंदे में आपने बड़ा फूल, एक लड्डू के आकार का फूल भी देखा होगा कि आमतौर पर लड्डू गेंदा उसको कहते हैं।
जी।
आजकल फूलों पर गाने भी प्रचलित है, आपने देखा होगा फिल्मों में फूलों पर गाने गाए जाते हैं। और लड्डू गेंदा भी एक ऐसा फूल है कि जिसको हम मौसम में सबसे पहले लगाकर, उसकी जो संकर किस्में हैं उनको पहले लगाकर हम जो नवरात्रि और दिवाली आती है उससे पहले से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप देखिए कि दिवाली और नवरात्रों में कितना महंगा फूल बिकता है, दो सौ रुपये किलो तक गेंदा बिकता है। तो गेंदा की भी विभिन्न प्रजातियां हैं जिनको हम सितंबर अक्टूबर से शुरू करके फूल आना और फरवरी मार्च अप्रैल मई तक चलता है। तो हमारा जो पूसा संस्थान है उसने काफी किस्में विकसित की हैं जिनको लगातार हम सितंबर से, अगस्त सितंबर से लेकर और मार्च अप्रैल तक उनके फूल ले सकते हैं।
जी हाँ, और व्यवसाय की दृष्टि से हम बात कर रहे हैं तो सर ने जैसे बताया 500 करोड़ से कहाँ 3000 करोड़ की एक मांग है और एक बहुत बड़ी मार्केट है। कोई भी ऐसी जगह नहीं जहाँ फूलों की डिमांड ना हो, चाहे वो आप रोज़मर्रा घर में लगाने के लिए भी फूलों का इस्तेमाल होता है, चाहे बड़े होटल्स हों या फिर कोई भी उत्सव हो। तो आप कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं शीतकालीन में जो फूल हैं उनकी व्यावसायिक खेती से जुड़ा हुआ, तो आप हमें सीधे स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर हैं दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक और दो तीन चार दो एक शून्य आठ तीन। तो डॉक्टर साहब, किस्मों की हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम किस्मों के बारे में थोड़ा विस्तार से जानना चाहेंगे कि इस जो उत्तर भारत के जो मैदानी एरिया जहाँ ठंड अब लगभग शुरू हो गई है और आगे जो बढ़ेगी भी, ना कि उन जगहों पर जहाँ बर्फ पड़ेगी वहाँ तो अब नहीं हो पाएगी, तो मैदानी क्षेत्रों में जहाँ ठंड बढ़ेगी उत्तर भारत में, वहाँ कौन कौन सी किस्में लगाना बहुत लाभकारी होगा?
हाँ, अगर हम एक प्रचलित व्यवस्था के अंतर्गत बात करें तो जो गेंदे का फूल है वो काफ़ी समय से उगाया जाता है। इसी के साथ साथ एक गुलदावदी होती है जिसको हम एक देसी गुलदावदी कहते हैं, उसको बुनबुना भी कहते हैं आमतौर की भाषा में, उसको उगाया जाता है, जिसकी आमतौर पर देखी होगी फूल की मालाएं बनती हैं, सफ़ेद रंग का वो होता है और गेंदे में पीला रंग, ऑरेंज कलर और रेड और जाफरी जो छोटा फूल होता है वो बहुत प्रचलित है।
जी डॉक्टर साहब, इस प्रश्न के जवाब पर वापस आएंगे, लेकिन हमारे साथ एक श्रोता टेलीफोन लाइन पर जुड़ गए हैं।
जी
आइए पूछते हैं कि उनका क्या सवाल है। हेलो
डॉक्टर साहब, धर्मवीर गांधीनगर दिल्ली से बोल रहा हूँ।
जी, धर्मवीर जी।
डॉक्टर साहब जय हिंद।
हाँ जी, जय हिंद धर्मवीर जी।
डॉक्टर साहब मुझे दो तीन बातें पूछनी है।
जी बिल्कुल पूछिए।
जैसे कि गुलाब की जब हम फूल आने के बाद कटिंग कितनी दूर से करें, मतलब गुलाब का फूल अगर हम तोड़ के अपने गुलदस्ते में लगाएं तो पानी में डालेंगे तो काफी दिन तक वो रहता है, तो उसकी कली आ जाती है, फुल कली बनने के बाद उसको भी तोड़ सकते हैं, पहली बात तो ये। और डॉक्टर साहब दूसरा ये लड्डू गेंदा जो है हम दिल्ली में उसको उगा सकते हैं। तीसरा जो लिली के जो बल्ब होते हैं वो हमें आपके कहाँ से मिल पाएंगे, क्योंकि ठंड में ही लिली होती है। मेरे पास तो दो तरह की लिली है, तीन तरह की, तो जो ठंड वाली लिली है वो हमें नहीं मिल पा रही, इसका कहाँ कोई एड्रेस है तो वो बताएंगे। और एनपीके डालने से कितने कितने फायदे हमें मिलेंगे?
देखिए, आपके तीन चार सवाल हो गए। जो पहला सवाल जहां तक आपने पूछा गुलाब की कटिंग के बारे में, अगर देखिए आपका गार्डन गुलाब है, आपके बगीचे में है, गार्डन में है, मुझे तो सबसे अच्छा लगता है कि आप फूलों को तोड़ें ना, काटें ना। अगर आपके गार्डन में गुलाब खुले हैं, उनको खुलने दीजिए, खिलने दीजिए, देखिए उनको, देखकर खुश होइए, क्योंकि पौधा भी खुश होता है अगर उसके ऊपर फूल खिलते रहे। अगर बहुत ज़्यादा फूल खिले हैं, आपको काट कर गुलदस्ते में लगाने ही हैं, तो जो ब्रांच है गुलाब की, उसमें आप ये सुनिश्चित कर लीजिए कि जब उस टहनी को काटें तो उसके निचले वाले हिस्से में दो से तीन पत्तियों की जगह छोड़ दें, जिससे नई शाखा निकलेगी और फिर से वो बहुत अच्छी गुलाब की टहनी बन जाएगी और आपके गुलाब के पौधे को बहुत ज़्यादा ब्रांचेस कटने से नुकसान नहीं होगा। और आप कोशिश करें कि अपने जब गुलाब घर में लगाए हुए हैं और उसके फूल खिलते हैं तो लगभग अधिकतर फूल एक साथ ही खिलते हैं और एक साथ आप उसकी सारी ब्रांचेस ना काट लें, शाखाएं ना काट लें, तो एक थर्ड यानी दो तिहाई जो ब्रांचेस हैं हमेशा उस पौधे पर छोड़े रखें, ताकि उन ब्रांचेस की पत्तियों की वजह से पौधे को खाना बनाने के लिए सुगम रहे और बाकी पौधे को सस्टेन कर सके पौधा अपने आप। दूसरा सवाल जो आपका था, जैसे लिली के बल्ब का है, लिली के बल्ब आमतौर पर जो गार्डन की दुकानें होती हैं, गार्डन शॉप्स होती हैं, उन सभी के पास आपको लिली के बल्ब मिल जाएंगे इस समय। और अगर आप ज़्यादा मात्रा में खरीदना चाहते हैं तो फिर आप जो लोकल वेंडर होते हैं, इंपोर्ट करते हैं बाहर से, वो ही आपको इसका बल्ब दे सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी सावधानी की बात यह है कि जब भी आप लिली का बल्ब खरीदें तो आप सुनिश्चित कर लें कि जो उसकी सुप्तावस्था है, जिसको हम डॉर्मेंसी कहते हैं, बल्ब के सोने का पीरियड कहते हैं, कम से कम तीन चार महीने वो सोया रहे चार डिग्री तापमान से नीचे पर, तभी उसको सुनिश्चित करके खरीदें, नहीं तो वो अच्छा फूल भी नहीं देगा और उसकी बढ़वार भी अच्छी नहीं होगी।
जी।
बाकी जो आपका एक क्वेश्चन था लड्डू गेंदा, लड्डू गेंदा को आप पूरे वर्ष भर कभी भी लगा सकते हैं। गर्मियों में थोड़ा फूल छोटा आएगा, बढ़वार कम होगी, लेकिन बाकी मौसम में इसकी अच्छी बढ़वार होगी और अच्छा फूल आएगा। आपने कहा कि उसका बीज नहीं बना पाते हैं क्योंकि ये हाइब्रिड है। जब इसकी पत्तियों की अवस्था होती है, इसमें शाखाएं आती हैं, तभी इसकी शाखा की कटिंग लगाकर आप नया पौधा बना लें और उसके बाद जो है, जो बड होती है उसको ऊपर से तोड़ दें, तो आप देखेंगे कि ये जो पौधा है ये लंबे दिनों की अवधि में बनना चाहिए। तो अगर छोटे दिनों की अवधि में बनाएंगे, छोटे दिन का मतलब होता है जिसमें दिन भर का प्रकाशमान कम समय के लिए उपलब्ध रहता है, तो अगर गर्मियों में इसको बनाएंगे तो निश्चित रूप से आपका पौधा बढ़वार लेकर बढ़ेगा और फिर उसकी कटिंग बनाकर अगले साल के लिए नए पौधे बना सकते हैं।
हम्म।
और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर साहब, आइए जान लेते हैं उनका क्या प्रश्न है। हेलो जी, स्वागत है आपका किसान की बात में।
हेलो
अपना परिचय दें और सवाल पूछें।
सर, मेरा नाम राजेश कुमार है और मैं जम्मू एंड कश्मीर से बोल रहे हैं।
जी राजेश जी, सवाल पूछें अपना।
मेरा सवाल ये है कि डॉक्टर साहब से, ये जम्मू हमारा जो मैदानी एरिया है, गेंदे का कौन सी किस्म जो है जहाँ बढ़िया रहेगी लगाने के लिए, ताकि हम उसका अच्छे ढंग से व्यापार कर सकें, बेच सकें फूलों को।
आपका जो सवाल है वो जम्मू के लिए है, और तो जो मैदानी क्षेत्र है यानी जम्मू वैली है, वहाँ पर तापमान बहुत अच्छा रहता है। और मैं आपको सलाह दूंगा कि पूसा संस्थान में हमने एक प्रजाति विकसित की है जिसका नाम है पूसा अर्पिता। सामान्यतः इसके फूल थोड़े छोटे होते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी संख्या में आते हैं और इस किस्म में ज़्यादा तापमान को भी सहन करने की शक्ति है और कम तापमान पर भी अच्छे फूल देने की शक्ति होती है। तो अगर आप हमारे संस्थान से पूसा अर्पिता का बीज ले लें और उसको उगाएं तो आप देखेंगे कि काफ़ी लंबे समय तक आपकी फूल की उपलब्धता भी बनी रहेगी और इसकी जो पैदावार है अभी तक सभी प्रजातियों में अधिकतम पैदावार है इसकी।
जी।
तो एक पौधे से साढ़े तीन से चार किलो फूल तक भी आपको प्राप्त हो सकते हैं।
उम्मीद करते हैं कि हमारे श्रोताओं को उनके सवालों का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर साहब, हम इससे पहले बात कर रहे थे किस्मों के बारे में।
जी हाँ, जैसे मैंने कहा कि सभी फसलों में किस्में बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो जैसे मैंने बात की गेंदा की, तो गेंदा अगर समय के अनुसार आप किस्मों का चुनाव करेंगे तो निश्चित रूप से अच्छी पैदावार भी ले पाएंगे और समय से पहले बाजार में उसको बेचकर अधिक लाभ भी मिलेगा आपको। तो जैसे मैंने कहा कि अगर मौसम में सबसे पहले कोई किस्म लगानी है तो आप पूसा दीप लगाएं। पूसा दीप का जो फूल होता है वो फ्रेंच मैरीगोल्ड का होता है, लेकिन अपेक्षाकृत थोड़ा सा बड़ा होता है और इसमें लाल और पीला दोनों ही कलर का मिक्सचर है, जो कि बाजार में देखने पर बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद हमारी पूसा नारंगी गेंदा, बसंती गेंदा दो किस्में हैं जो कि बहुत ही प्रचलन में है। पूसा संस्थान से उसका बीज लिया जा सकता है। इसके बाद हमारे पास पूसा पर्व, पूसा उपहार नाम की दो किस्में हैं, जो इसके बाद जो फूल आता है सर्दियों के मौसम में वो बहुत ही सुंदर फूल आता है। अभी मैंने पूसा अर्पिता का जिक्र किया, ये बहुत ही विग्रस रूप से बढ़ने वाली प्रजाति है और बहुत ज़्यादा संख्या में ब्रांचेज आती हैं, फूल आते हैं और अधिकतम समय तक ये फूल देती है। इसी प्रकार जैसे अगर हम ग्लैडुलस की बात करें तो जैसे अभी एक श्रोता ने प्रश्न किया था जम्मू में, तो जम्मू की जो क्लाइमेट है वो ग्लैडियोलस जैसी फसल को उगाने के लिए बहुत ही अच्छी है, क्योंकि वहाँ जो तापमान है वो दिन के कुछ समय में बहुत हो जाता है, लेकिन सुबह और शाम का तापमान बहुत अच्छा रहता है। तो वहाँ पर ग्लैडुलस वगैरह की खेती वो लगभग पूरे साल कर सकते हैं। और ग्लैडुलस में जो किस्मों का चुनाव है वो करना बहुत जरूरी है। अगर आपके क्षेत्र में आपेक्षिक आर्द्रता अधिक है तो आप ज़्यादा मोटी और ज़्यादा बायोमास में बढ़ने वाली प्रजातियां सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे वाइट फ्रेंडशिप है, येलो फ्रिल्ड है। और अगर आपेक्षिक आर्द्रता और तापमान अधिक है तो आप जैसे रेड सुप्रीम वैरायटी है, सुप्रीम रेड करके वैरायटी है, वो सिलेक्शन कर सकते हैं। हमारे पूसा संस्थान में एक बहुत ही अच्छी प्रजाति विकसित की है जिसका नाम है रेड वैलेंटाइन। और जैसा मैंने कहा कि रेड वैलेंटाइन ये जो फरवरी का फर्स्ट और सेकंड वीक होता है, आप कभी भी लगाएंगे लेकिन इसका फूल फर्स्ट और सेकंड वीक में ही आएगा।
अच्छा।
तो जो लोग बाजार को केंद्रित करके और वैलेंटाइन डे के लिए फूल उगाना चाहते हैं तो हमारी जो ग्लेडुलस की प्रजाति है रेड वैलेंटाइन पूसा संस्थान से ने निकाली है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका आगे उत्पादन कर सकते हैं।
हम्म
इसी तरह से गुलाब, जैसे कि हम गुलाब की बात कर रहे थे, गुलाब दो तरह का होता है, एक तो खुले प्रक्षेत्र में गुलाब उगाते हैं और एक संरक्षित खेती में गुलाब उगाते हैं। तो जो संरक्षित खेती में गुलाब उगाया जाता है वो डच किस्म का गुलाब होता है, और जो बाहर गार्डनिंग गुलाब करते हैं वो अधिकतर वो देसी प्रजातियां होती हैं, जैसे ग्लैडिएटर है, अर्जुन है या कलकतिया गुलाब है। जैसा कि आप देखते हैं कि बहुत बड़ी बंच होती है, पचास फूलों की या सौ फूलों की, उसका एक बंडल मिलता है बाजार में, और सर्दियों में वो फूल बहुत ही अच्छा लगता है और कट फूल के जैसा ही दिखता है, और उसका दाम बहुत कम होता है खरीदने वालों के लिए।
हम्म जी।
तो जो कम पैसे में भी गुलाब खरीद के लगाना चाहते हैं, खुश रहना चाहते हैं, वो कम पैसे में भी अपना शौक पूरा कर सकते हैं।
हम्म हम्म जी। डॉक्टर साहब, एक कॉलर बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं, आइए पूछ लेते हैं कि उनका क्या प्रश्न है।
जी। जी।
हेलो।
जी मैं प्रेम कुमार बोल रहा हूँ सुपौल से।
जी प्रेम कुमार जी, सवाल पूछें अपना।
जी गुलाब के पौधे लगाने हैं पार्क में तो मतलब कौन सी किस्म के बढ़िया रहेंगे?
जी, गुलाब के पौधे के बारे में पूछना चाहते हैं कि इस वक्त कौन सी किस्में वो लगा सकते हैं।
हाँ देखिए, अगर आप गार्डन गुलाब की बात कर रहे हैं और आप शौकिया तौर पर गुलाब लगाते हैं तो बहुत सारी प्रजातियाँ हैं। जैसे अगर आप देखें तो जैसे अभिसारिका है और अर्जुन है, जैसे मैंने अभी कहा आपको, ग्लेडिएटर है किस्म जो कि मोटे फूल देती हैं, बड़े फूल देती हैं। इसी के साथ साथ बहुत सारी, जैसे डॉक्टर बीपी पाल ने हमारे संस्थान में कम से कम विकसित की हैं 25 किस्में, तो ये सभी गार्डन गुलाब हैं और अलग अलग कलर के होते हैं, अलग अलग उसमें आते हैं।
जी।
अगर आप डच गुलाब लगाना चाहते हैं तो आपके पास पॉली हाउस होना चाहिए, ग्रीन हाउस होना चाहिए। उसके लिए जो डच गुलाब है वो आपने देखा होगा कि पूरे वर्ष भर उस पर फूल आते हैं, लेकिन उसको गर्मी और सर्दी से बचाने के लिए संरक्षण करना पड़ता है।
जी।
जी।
उम्मीद करते हैं कि प्रेम कुमार जी को भी उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर साहब, आपने यहाँ पर पॉली हाउस की बात की, तो यहाँ पर हमारे मन में सवाल आता है कि खेत की तैयारी कैसे करनी चाहिए या कितना बड़ा खेत होना चाहिए फूलों की व्यावसायिक खेती करने के लिए।
जी। जी बिल्कुल। जैसा अभी हम बात कर रहे थे, अगर किसान व्यवसाय के लिए खेती करना चाहते हैं, जैसे गेंदा की खेती, ग्लैडुलस की खेती या गुलदावदी की खेती, या खुले क्षेत्र में जो फसलें होती हैं जैसे ट्यूब रोज है, रजनीगंधा वगैरह करते हैं, तो इसकी खेती के लिए अगर किसान बाजार की मांग को देखकर खेती करते हैं तो निश्चित रूप से दो से ढाई एकड़ क्षेत्रफल उनके पास होना चाहिए, ताकि वो एक ही तरह की खेती करके बाजार में आने वाली मांग के अनुरूप सप्लाई करके अच्छा मुनाफा कमा सके।
जी।
अगर कुछ लोग संरक्षित खेती करना चाहते हैं, जैसे अभी मैंने बताया कि संरक्षित खेती में वर्ष पर्यंत, पूरे वर्ष भर हम खेती कर सकते हैं, जैसे जरबेरा की खेती कर सकते हैं, कार्नेशन की खेती कर सकते हैं, गुलाब की खेती कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको एक एकड़ क्षेत्रफल में पॉली हाउस बनाने की आवश्यकता होगी।
जी।
और किसान इससे घबराए नहीं कि एक एकड़ प्रक्षेत्र में पॉली हाउस बनाने के लिए काफी पैसे की आवश्यकता होती है, तो सरकार ने 50 से 60 प्रतिशत तक इस कीमत पर, इस लागत पर अनुदान देने की व्यवस्था की है, ना कि संरचना बनाने पर, बल्कि पहली बार इसके लिए बीज या पौधे खरीदने पर या ड्रिप सिंचाई प्रणाली लगाने पर या उससे संबंधित जितने भी यंत्र होते हैं, इस्तेमाल होते हैं संरक्षित खेती में, या जैसे कोल्ड स्टोरेज वगैरह है, उस पर भी 60 से 75 प्रतिशत तक अनुदान की व्यवस्था सरकार ने अपने मिशन हॉर्टिकल्चर प्रोग्राम के अंदर रखी हुई है।
हम्म। जी। जी।
जी हाँ डॉक्टर साहब, एक और श्रोता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आइए जानते हैं क्या है उनका प्रश्न। हेलो।
हाँ, नमस्कार।
जी नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। अपना नाम बताएं, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
जी बलवंत हूँ गाँव से। ये ब्लैक रोज की हमें पैदावार करनी है गुलाब की, काला गुलाब, इसके बारे में डॉक्टर साहब बताएँगे कहाँ मिल पाएगा?
जी, काला गुलाब की खेती करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं पौध वगैरह कहाँ से मिलेगी और कैसे लगा सकते हैं ये?
देखिए, काला गुलाब आपको नहीं मिल पाएगा क्योंकि काला गुलाब होता ही नहीं है। काला गुलाब नहीं होता है और नीला गुलाब भी नहीं होता है। तो ये जो आप देख रहे हैं गुलाब, जो बहुत ही सफ़ेद गुलाब होता है, मैच्योर होने पर आपको ब्लूइश हो जाता है, थोड़ा नीला हो जाता है ठंड की वजह से। और जो लाल गुलाब आप देखते हैं, बहुत अधिक ठंड होने से आपको काला जैसा दिखता है। तो इसमें जैसे ओक्लाहोमा प्रजाति है, वो अगर बहुत सर्दी में आप उसको उगाएँगे या देखेंगे फूल को मेच्योरिटी के समय, तो वो काला आपको दिखेगा, लेकिन काला होता नहीं है, काला जैसा होता है।
जी।
और जो आप बाजार में या इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पे जो फोटोग्राफ देखते हैं, वो सब फोटोशॉप्ड होती हैं। इस तरह का ऐसा कोई गुलाब की प्रजाति नहीं होती है। तो आप ये भ्रम छोड़ दें और आप गहरे लाल रंग का बाजार से गुलाब खरीदें, उसको उगाएँ और उसको खूब अच्छी सेवा करें, पोषक तत्व दें, तो वही आपको काला दिखेगा। ना भी दिखे तो आप गॉगल्स लगा लीजिए, वो आपको काला दिखेगा।
जी।
जी हाँ।
एक और श्रोता हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर जुड़े हुए हैं, आइए पूछते हैं उनका प्रश्न। हेलो
मैडम, मैं पूछना चाहता हूँ, क्या पूसा में कोई ऐसी नर्सरी है जहाँ से मैं फूलों के पौधे लाकर घर में उसको रिप्लांट कर सकता हूँ?
डॉक्टर साहब ये पूछना चाह रहे हैं कि क्या ऐसी कोई पूसा की सुविधा है जहाँ से ये पौधे ला सकते हैं घर के लिए?
हाँ जी बिल्कुल, आप जो पूसा संस्थान में पुष्प विज्ञान संभाग है वहाँ से संपर्क कर सकते हैं। अभी जितने भी जो मौसमी पौधे हैं फूलों के, उनकी पौध उपलब्ध है और होने वाली है। अगर सब्जियों की पौध आपको चाहिए, गेंदा की पौध चाहिए, तो हमारे पूसा में जो संरक्षित कृषि प्रौद्योगिकी केंद्र है, जिसको सीपीसीटी भी कहते हैं, आप अगर पूसा संस्थान में घुसेंगे तो आप सीपीसीटी नाम लेंगे तो लोग समझ जाते हैं कि हाँ ये पॉली हाउस वाले केंद्र की बात कर रहे हैं। तो वहाँ आपको संरक्षित नर्सरी में इस तरह की पौध आपको मिलेगी जो कि इस समय उपलब्ध है, आप आकर खरीद सकते हैं।
जी।
जी हाँ डॉक्टर साहब, समय लगभग हमारा समाप्त होने वाला है कार्यक्रम का और हमने काफ़ी सारी चर्चाएँ की किस्मों के बारे में, कैसी पौध और इन सब के बारे में। एक चीज़ और भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, वो है खेत की तैयारी, क्योंकि फूलों की खेती अलग तरह की होती है, उसमें मिट्टी की तैयारी कैसे की जाए, साथ ही आने वाले समय में खेती के बाद उसमें कीटनाशक ना लगे, खरपतवार से नुकसान ना हो, उसका भी ध्यान कैसे रखा जाए, हम आपसे जानना चाहेंगे।
जी। जी बिल्कुल।
और डॉक्टर साहब इसमें एक सवाल मैं भी जोड़ना चाहूँगी कि फूलों की जो पौधे जो लगाने हैं वो किस किस तरीके से लगाए जा सकते हैं?
जी बिल्कुल, जैसे आपने कहा कि खेत की जो तैयारी है वो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर किसान खेत की तैयारी कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा कि ग्लैडुलस की खेती, लिली की खेती, इन खेती इन फसलों के लिए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, तो प्रति एकड़ क्षेत्रफल में 300 टन गोबर की अच्छी सड़ी हुई खाद मिला दें जुताई के समय में। इसके बाद बुआई से पहले जब खेत की तैयारी करें तो आपको एक एकड़ क्षेत्रफल में लगभग 200 किलो नाइट्रोजन के हिसाब से उसकी 50 प्रतिशत मात्रा और 120 किलो फास्फोरस के हिसाब से उसकी 100 प्रतिशत मात्रा और 120 किलो पोटास के हिसाब से उसकी 100 प्रतिशत मात्रा का मिश्रण बनाकर आप खेत में मिलाकर खेत की क्यारियाँ बनाएँ। अगर आपको लगता है कि पिछली फ़सल में बहुत कम समय था तैयारी में तो आप इसमें एक एम पैंतालीस का, जो कि पाँच ग्राम प्रति वर्ग मीटर क्षेत्रफल के हिसाब से जुताई के समय ही इसका स्प्रे कर दें या इसको पाउडर फॉर्म में ही मिला दें, जिससे कि आपकी फंगल ट्रीटमेंट हो सके और उसके बाद इसकी बिजाई करें। अगर खरपतवार नासी बहुत ज़्यादा आप खरपतवार बहुत होते हैं तो उसके लिए प्री इमरजेंस वीडिसाइड प्लांटिंग करने से पहले, रोपाई करने से पहले आप इसमें पेंडीमिथिलिन का स्प्रे कर दें ताकि जो खरपतवार हैं वो जल्दी ना आए। और आखिर में जो आपने पौध रोपाई की बात की थी तो बहुत सारी फ़सलें ऐसी हैं जिनको पहले नर्सरी बनाकर ही रोपाई की जाती है।
जी।
तो समय का आप ध्यान रखें कि एक महीने पहले नर्सरी बनाई जाती है रोपाई के समय से पहले, ताकि अच्छे स्वस्थ पौधे तैयार हो जाएँ। और अगर संरक्षित नर्सरी में आपके पौधे बने तो वो रोग विरोधी होंगे और वो स्वस्थ होंगे और उनमें जल्दी से कोई बीमारी नहीं लगेगी। जी, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका स्टूडियो में आने का और इतनी सारी जानकारी देने का। दोस्तों, समय लगभग समाप्त हो चुका है और अब हमारे साथ आज मौजूद थे विशेषज्ञ डॉक्टर एम सी सिंह, प्रधान वैज्ञानिक संरक्षित कृषि प्रौद्योगिकी केंद्र पूसा संस्थान नई दिल्ली से, और हमने आज बात की शीतकालीन फूलों की व्यावसायिक खेती के बारे में।
और इसी के साथ हमारे आज के कार्यक्रम किसान की बात का समय यहीं पर समाप्त होता है। मुझे यानी कोमल दीजिए इजाज़त।
मुझे अरविंद को नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।